नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Google Pixel 8A 5G vs Xiaomi Redmi K70 Pro 5G का फुल डेप्थ कंपैरिजन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो Pixel 8A 5G में 5.99 इंच जबकि K70 Pro में 6.33 इंच की लेंथ मिलती है। विड्थ की बात करें तो Pixel 8A 5G में 2.86 इंच जबकि K70 Pro में 2.95 इंच की विड्थ मिलती है। बात करें थिकनेस की तो Pixel 8A 5G में 0.35 इंच जबकि K70 Pro में 0.32 इंच की थिकनेस मिलती है। अब बात करते हैं वेट की तो Pixel 8A 5G में 189 ग्राम्स जबकि K70 Pro में 209 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है, जो कि Pixel 8A 5G से ज़्यादा है। चलिए अब हम डिस्प्ले की तुलना करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही OLED की डिस्प्ले मिलती है। एस्पेक्ट रेशियो दोनों फ़ोन में सेम ही 20:9 मिलता है। डिस्प्ले साइज़ की बात करें तो Pixel 8A 5G में 6.1 इंचेस जबकि K70 Pro में 6.67 इंचेस मिलती है। डिस्प्ले रेजोल्यूशन Pixel 8A 5G में 1080x 2400px FHD+ और K70 Pro में 1440x 3200px QHD+ मिलता है। Screen to body ratio Pixel 8A 5G में 81.24% जबकि K70 Pro में 89.09% मिलता है। बात करें PPI density की तो Pixel 8A 5G में 431 पिक्सेल प्रति इंच जबकि K70 Pro में 526 पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि मोबाइल फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो Pixel 8A 5G में दो कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा और आखिर में अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा देखने को मिलता है। और K70 Pro की बात करें तो इसमें तीन कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि primary camera, ultra wide angle camera और आखिर में टेलीफोटो कैमरा देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो Pixel 8A 5G में 9 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और K70 Pro की बात करें तो उसमें 10 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं।
अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो Pixel 8A 5G में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि 6 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं और K70 Pro में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें 4 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम CPU, GPU और RAM की जानकारी देखेंगे। हार्डवेयर में सबसे पहले CPU, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं। GPU की बात करें तो Pixel 8A 5G में Immortalize G715 MC10 जबकि K70 Pro में Adreno 750 मिलता है। चिपसेट की बात करें तो Pixel 8A 5G में Google Tensor G3 और K70 Pro में Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 मिलता है। बात करें RAM की तो Pixel 8A 5G में 8 GB जबकि K70 Pro में 12 GB RAM मिलती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो दोनों फ़ोन में सेम ही 256 GB storage मिलती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी दोनों फ़ोन में नहीं है। ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों फ़ोन में Android V14 देखने को मिलती है। बैटरी Pixel 8A 5G में 4492 mAh जबकि K70 Pro में 5000 mAh देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो Pixel 8A 5G में 4 कलर्स जबकि K70 Pro में 5 कलर्स ऑप्शन मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो Pixel 8A 5G 8 GB RAM 256 GB storage के साथ 59,999 रुपीस में मिल जाता है। और बात करें K70 Pro की तो वो 12 GB RAM 256 GB storage के साथ 41,990 रुपीस में मिलता है। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो Google Pixel 8A 5G में 5 फ़ायदे और 5 नुकसान देखने को मिलता है। जबकि बात करें Xiaomi Redmi K70 Pro 5G की तो उसमें 8 फ़ायदे और 6 नुकसान देखने को मिलता है। फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फ़ोन सेम ही है। मेन कैमरा में Pixel 8A 5G आगे है। फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है। परफॉर्मेंस में K70 Pro आगे है। दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy S24 5G है, दूसरा Honor 200 Pro 5G है, तीसरा Xiaomi 14 Civi 5G है और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Realme GT 6 5G है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। प्रिय दोस्तों, अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृपया इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।